अब है डबल हेडर जो आज जो मुकाबला होने जा रहा है वो है डबल हेडर लगनौ वेसिस गुजरात और मुंबई वर्स पंजाब जी तो मेरे साथ श्रीकांत है और मैं हूँ करन और आज हम डिसकस करेंगे कि यह जो दो बड़े मुकाबले होने वाले हैं किसकी तरफ जाएगी ये जीत क्यूंकि अब वो पड़ाव आ चुका है कि अब आपको मैचेस जीतने हैं अब यहां से आप हार अफोर्ड नहीं कर सकते शरीकान बिलकुल करन अब जो मुकाब्ले जितने भी बचे हैं यहां आप अपने हाफ की पास आचुके हैं अब हर मुकाबले जीतना आपका लक्ष होना चाहिए और उस टेवल पे उपर कैसे जाएं ऊपर कैसे बने रहे हैं हार्टीम ही सोच रहोगी करन जी बिलकुल अगर हम बात करें तो लखनाव में मैच है दिन का मैच है नाइट मैच नहीं है तो पहला जो मैच है लगनौ वर्सिस गुजरात बहुत इंट्रस्टिंग मैच होने वाला है हार्थिक पांडिया लीड कर रहे हैं जीत के पहले बालिंग करेगा या फिर वही जो प्रैक्टिस सिल्थी आ रही है कि हम टॉस जीते और बैटिंग करें तो यह बहुत इंट्रस्टिंग फैक्टर हो गया क्योंकि जो पिछ है वो बालिंग के फेवर में पेस में आपको मदद मिलेगी स्विंग मिलेगा और में थोड़ा मुश्किल लगा था कि मुश्किल दौर चल रहा है बट अब लग रहा है कि फोड़ा फॉर्म वापिस आ रही है उंके पास अब बड़ी इनिंग जो हम देखना चाहते हैं वह बल्ले से में दिखी नहीं है लेकिन हाँ ले में नजर आ रहे हैं हो सकता है यह मै बिल्कुल देखे अब जो अगर हम फेंटेसी की बात करें तो जा रहा हूँ हार्तिक पांडिया के साथ ऐसा कैप्टन क्यूंकि अब मीरे को लगता है कि फॉर्म आना बहुत जरूरी है अगर आप पर्फॉर्म नहीं करेंगे तो कब पर्फॉर्म करेंगे यहां से आपका करना बहुत दारमदार रहता है और अगर हार्दिक पांडिया चल गए 50 स्कोर कर दिया और विकेट्स पे ब्रेक्ट्रू मिल गए तो आपके पॉइंट्स है ना फैंटिसी वह बहुत बढ़ जाते हैं उसके लावा कायल मेयर्स जो की बहुत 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 पर रखा है डेविड मिलर को लिया है केल राहूल जो अभी तो अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं क्योंकि शुरुवाती में थोड़े जटके लगे थे बट केल राहूल से भी उमीद रखेंगे कि फॉर्म कंटिन्यू रखें तो तगड़ा मैच होने वाला है आपके विके को तो यह एक की जो हैं वो रोल प्ले करते हैं हमेशा से उसके बाद शुमन गिल क्लास बैट्समेन है इनको आप छोड़ नहीं सकते हैं अपनी फैंटेसी में सेंचरी भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम शुमन गिल से उसके बाद है साई सुदर्शन है मार्कस टॉनिस एक और और आप्षिन है मार्क बूड और राशिद खान राशिद खान को मैं चाहता था कि वाइस केप्टन मनाऊ बट नहीं बनाया क्योंकि मैं चाहता हूं कि वो जो कायल मेर्स हैं वो रंज भी मनाएंगे और शायद हमको विकेट भी दें तो पॉइंट्स के चकर में राशिद इस बाशिद खान को मैंने नहीं लिया अब आपकी अपनीशन आप जान लिए अपनीशन के उनिक अपनेशन के रहा है और आप आप कर सकते हैं और रहा हैं प्री आपको युदे आपको विद्लाइएंगे उसके बाद में टीम में जागा दिया और शुमान इंपक्ट नही डेविड मिला मेरी टीम में है, राशित खान, जिनकी आप बिलकुल है ट्रिक पर ले चुके हैं, एक बार उनको आप भूल नहीं सकते हैं, मौहमद शौमी को मैने टीम में जगा दिये, रवी विश्णोई को टीम में जगा दिये, निकॉलस पूरन, काइल मेर्स, मार्कस स्ट अगर हम फैंटेजी किया है, तो दिन का मैच बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है, मेरे को लगते हैं, नेक तूनेक फाइट होगी, मौर्निंग के मैच में, जो आफ्टरनून का मैच है, और लास्ट बॉल फिनिश हैं, नहीं टीम हैं, नया जोश है, लास्ट सीजन में बिल्कुल यार, यह ऐसा लग रहा है कि नॉर्थ वर्सस साउथ आला ही मुकावलाएक तरीके देखा जाए, तो जहाँ पंजाब, वहां मुंबई, हाँ, थोड़ा सा अड्वनटेज देखे तो मुंबई के पास जा रहा करन, क्या कहना चाहेंगे आप, ने देखें, सब फॉर्म में आचुके हैं, सुली कुमार, इशान, किशन, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, रोई चर्मा ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, 50 मा रहा था उन्होंने जब दिल्ली के खिलाफ खेले, और उसके बाद अर्चुन तंडूलकर, जो अभी तक बले आप सपोर्ट पंजाबों कर रहे हों, नहीं बिल्कुल करेंगे कि यहां पर अर्चुन तो स्कोर आही रहा है, तो 170 का मतलब यह है कि कहीं ना कहीं हमें 5.5 सेंचुरी देखने को मिलेगी दोनों साइट से, पंजाब भी कम नहीं दिख रही है, इस बार, शिकर दवन द बार, बिल्कुल उनको भी औरेंज के रहे हैं, अच्छा, वो सिंगल-हंड़ी टीम बच रहे हैं, बचा ही रही है, भाई, अब हम यहां से पीछे अगर मोड़े तो भारी जाएंगे फिर, है आप दिल्ली भी जीत कहीं है एक मैच, बिल्कुल है उम्मिद जाएगी कि आखने आएक milestone बनाये जीत का our family जी बिलकुल अगर आँए fantasy discuss कर लेते कि हमारे cock हमारे दर्शक जरूर बंशाइए fantasy की बारे में और fantasy मैं आपको सब्सक्राइब उसक्राइब कि七 क्रणार लिdom किसको select करें किसको नहीं बट जो points दे सकता है मैंने अपनी fantasy में वही रखे है इशान किशन इशान किशन को आज़ा मैं captain देख रहा हूँ captain देख लिए वाई नोने captain देख रहा हूँ क्यूँ उसके पीछे logic है अगर Mumbai बैटिंग करता और उसके पीछे कोई बड़ा लेंगे चेज़ है, तो इशानकेशन का रोल जो बहुत इन्बॉर्टन प्रहते है, केमिर यहां खीछन का रोल बहुत है, ले लिया है, उसके बाद श्षिकरद Onion पंजाब में श्विक blossom परकुणर दन लेंगे वहीं है, वहीं है, उसके बाद सूर्य कुमार यादब टिम डैविड और तिलक वर्मा एक ऐसे खिलाड़ी है जिनका मैं नाम लगँ तिलक वर्मा का फॉर्म शांदार चल रहा है अच्छे खिलाड़ी मुंबई को मिल गए है मिडल ओर्डर में उसके बाद सैम करन को मैंने वाइस कैप्टन लिया है इसलिए क्योंकि अब जो है सैम करन का चलना भी जरूरी है विकेट्स लेना भी जरूरी है और बैटिंग में भी वह मिरको लगता है कि अब दा ओर्डर थोड़ा आएंगे मिडल ओर नीचे नहीं जाएंगे सैम करन को थोड़ा सा उपर मौका मिलेगा उसके बाद कैमरून ग्रीन है रितिक शौकीन है पिउस चावला और अर्शदीब सिंग अर्शदीब सिंग मेरे को लगता है कि की विकेट टेकर हो सकते है पंजाब के लिए तो यह मेरी टीम है वाइस कैप्टन है सैम करन और इशान किशन कैप्टन आपकी यहां पर टीम सुनी है करन की यहां पर तड़क क्या मैच खेल रहा है मुंबई के लिए देखके बिलकुल मज़ा आ रहा है उसके बाद लियाम लिविंग सिंग को मैणा वाइस कैप्टन मना आया है भाई देखिए और लाउंडर है कुछ भी कर सकते हैं और तो तो देखके मज़ा तो आ रहा है इशान किशन को टीम में ज जगा दिये, शिकंदर रजा को जगा दिये, कैमरन ग्रीन, पियूश चावला जो इस साल बहुत अच्छे लेह में नजर आ रहे हैं इसके बाद अर्शदीव सिंग और करन के वाइस कैप्टन साम करन को भी में टीम में जगा दिये वाई देखिए कॉम्बिनेशन जो टीम क ब्लास सेटड़े होगा, मजए द्यार कहीं मच जाएए, बने रहे हैं, मैच देखिए, इंजॉय कीजिए, और आप ग्राउंड में हैं, तो हमारे साथ वीडियो शेयर कीजिए, वो जो आपके रियक्शन हैं, वो हमारे साथ शेयर कीजिए, ताकि हम भी वो मज़ा ले सकते हैं, तो फिलाल बने रही है हमारे साथ, हम फिर लोटेंगे, संडे के जो मैचिस हैं, उसके बार वे हम फैंटेसी टीम बनाएंगे, और आपके साथ शेयर करेंगी, कि हमारी फैंटेसी टीम कौन सी है, तब तक के लिए, शक्र लिए, शक्र लिया,